आए हमआरा problem statement क्या है मुष को पहले problem statement समंझते हैं हमें एक ड्वर्ली लिंक लिस्ट गीवन है ठेक है प्राव्लम स्टेंट क्या है वह समंझते हिए गेवन हमारा टास्क क्या परफॉर्म करना हमको ऐसा फंक्शन लिखना है है जो की link डवली paganist के लास्स्ट नोड को हिजो फेस्ट नोड को única एग है जब करें कंदो करना है मतलब मैं लिंक लिजिए उसमें 179 जाल mayor तो हमको करना क्या है विफ लिदो को स्टाइण नोड बनाना है प्रिक है तो चलिए इस इस चीज को solve करने के लिए हम coding start करते हैं तो मेरा logic क्या है लास्ट नोट तक पुछने के लिए हमको पूरे list को एक बार traverse करना होगा starting select end तक तो उसके लिए हम एक loop लगाएंगे कौन सा loop लगाएंगे while loop लगाएंगे ठीक है हम लास्ट नोट तक पहुंच जाएंगे उसके बाद हमको पता है double link list में दो पार्ट होता है address का एक होता है right एक होता है left right अगले नोट को point करता है left पिछले नोट को point करता है ठीक है तो उसके लिए हम एक और हम memory allocation करेंगे तो उसके लिए इस्ट्रक्टर करते हैं स्ट्रक्ट नोट नाम से इस नोट में क्या क्या होगा तीन पार्ट होगा data members उसको पार्ट होगा एक होगा data दो पॉंटर होगा किस टाप का पॉंटर होगा तो नोट टैप का यह पॉंटर होगा क्योंकि किस पॉंटर क्या होता है पॉंटर होता है जो कि किसी का भी अडर्स करता है अब किसी का मतलब अगर हम को integer variable का store कराना है तो उसके लिए भी हमार पास option है हम integer pointer बनाएंगे अगर हम को structure इस और क olduğu तो प्रवाइबल में डेटा तो त्रॉक्चर डेटाइब बनना आ है, या फिर उसको पॉइंट करना है तो उसके लिए आध्रेस इस्टोर करना है तो के लिए अग्षो ओ my Αंध्रेस को में प्रस्तुर में structure का data type बनाना है या फिर उसको point करना है तो उसके लिए हम को structure pointer बनाना होगा अगर हम floating point नमर एक floating variable बना है float a is equal to b अगर उसका variable का address इस्टोर करना है तो उसके लिए हम floating integer बना है sorry floating pointer बनाएंगे तो चलिए अब हम यहां पर लिखेंगे left asterisk left और asterisk right left क्या करेगा left वाले node को point करेगा right क्या करेगा right वाले node को point अब हम एक pointer variable बना लेते हैं जो क्या करेगा हमारे list के हमारा जो list है ना वो dynamically हम create कर रहे है तो एक ऐसा pointer होना चाहिए जो की ट्रैक रखेगा उस पुरे node का तो उसके लिए हम एक pointer बनाते हैं start नाम से head नाम से कुछ भी बना सकते हैं तो struct node asterisk head ठीक और यह pointer होगा null pointer starting में क्योंकि अगर हम एक pointer बना लिए तो किसी ना किसी एक garbage value मतलब वो किसी भी एक location को point करेगा ही अगर हम उसमें asterisk operator लगाएंगे तो इसमें भी possible that कि वो कुछ garbage value को point कर रहा हो ठीक अब हम एक function call करते हैं पहले हम insert करेंगे पहले हम double English create करेंगे ठीक है उसके बाद हम उसमें operation perform करेंगे तो हम एक function बना इंसर्ट at start constant time में हो जाएगा इसलिए insert at start बना लेगा अगर आपको इसका सारा operation देखना है तो इसी channel पर हम हर एक operation का video separate से बनाए होगा है ठीक तो insert at start नाम का function call किया है अब इस function का definition देखेंगे इस function का return type क्या होगा वाइट कुछ भी नहीं return करेगा बस node insert करेगा अब इस function में पास कर रहे हैं एक तो हमारा data है तो उसको हम data नाम के भरेवर में store कर लेते हैं दूसरा हमारा pointer to pointer है तो इसके लिए हम उसको double pointer में store कर लिए ठीक अब हम क्या करते है एक node create करते हैं ठीक क्योंकि insert करने के लिए if अभी नहीं लिखेंगे नोड को insert करने के लिए node create करना होगा तो create करने के लिए हम इस ट्रक्न टैस्ट्रिक भी लिखके इस ट्रक्ट जो malloc function return करेगा उसको हम कर देते हैं typecast इस ट्रक्न नोड में ठीक अब malloc function call case में लिख देते हैं size of क्या इस ट्रक्ट इस ट्रक्ट इस ट्रक्ट नोड ठीक है अब हम क्या करते हैं नोड हम create कर लिए अब नोड में हमको data fill करना है तो b के data part जो पहला member variable उसमें क्या आ जा है वो data जो इस function में argument में हम फेज कर रहे हैं अब हमको इसको insert कराना है तो इसके लिए हम क्या लिखते हैं इसा भी हो सकता अभी starting में क्या है हर केस को analyze कर लेते हैं यह function तब भी काम करेगा जब नोड बहुत सारे होंगे यह function तब भी हम गाला काम करना चाहिए जब एक भी नोड नहीं है तो एक भी जब नोड नहीं है तो उस case में क्या होगा हमारा जो head pointer है किसको point करेगा नल को उस case में क्या होगा हमको एक नोड क्रियेट करना है ठीक तो उस case में हम एस्ट्रिक तो अब हम मतलब जो हमारा नोड अभी create हुआ वह starting node होगा मतलब एक ही node है तो वह ही starting node में इंसर्ट हो जाएगा ठीक अब एक लेफ्ट तो एक ही node है तो नहीं उसके left में कुछ होगा नहीं उसके right में कुछ होगा तो इसको specify करने के लिए हमको क्या sign करना होगा एक लेफ्ट में और एक राइट पार्ट में not return एक राइट पार्ट में क्या sign कर देंगे नल तो नल अभी कहां पर है उनको पता है नल अभी इस pointer में मिन फंक्शन में देखिए इन हेड का भी क्या value है हेड में हेड जो एक pointer value उसमें कौन सा value sign किया null जो कि किसी भी memory location को point नहीं कर रहा होगा ठीक अब हो यह हमारा node create हो गया ठीक है और एक step है न जो कि a streak of a assign not a streak हाँ a streak of a assign b यह इस में भी चलेगा और else में भी चलेगा ठीक क्योंकि हम स्टार्टिंग में कोई भी note को insert कर रहे हैं तो if अगर use कर रहा है तब भी स्टार्टिंग में ही add हो रहा है एल्स अगर use करें तब इस्टार्टिंग में ही add हो रहा है ठीक तो wait a minute इस code को अच्छे से analyze करें तो हाँ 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 नए ऐस पार्टिंग करना ही होगा ठीक एल्स मतलब क्या कम से कम नोट तो है एक से ज्यादा भी हो सकता है एक नोड है और हमको एक नोड को starting में जोरना है क्या क्या इसमें changes होगा हमको इस नोड के जो भी हम dynamically create कि है उसके left part में क्या assign करना होगा null ठीक है और B के right part में क्या assign करना होगा पहले नोड उस नोड का address इसको start pointer कर रहा होगा point मतलब यहां पर head pointer है तो उसको हम कैसे phase करेंगे वह आ जागा strict a के help से ठीक तो अब जो हम नोड क्रिएट कि है उसके left और right part में valid address आ चुका है अब हम क्या करेंगे अब हम को आप जह हमारा पहला नोड था वह पहला कि हमको पहले block को access करना होगा पहले block access करने के लिए masterik of a लिखके मतलब हम पहले नोड ब्लॉक के address पर खारें मतलब उसके block के बाहर खारें तो उसके left में क्या आ जाए इस node का address ठीक तो हम जो pointer create किये उसमें भी address changes हो गया और जो भी हम node create sorry अभी जो हमारा पहला नोड था उसके left pointer में भी changes हो या उसके बाद यह दोनों एक चीज़ हमें पता है if or else जब भी function कॉल होगा if or else में कोई एक ही function एक ही function execute होगा एक ही condition अगर if का condition यह false है तो भी else execute होगा और यह जो है अगर if चले या फिर else चले यह जो condition हम लिख्या है यह यह statement लिख्या है यह हमको चाहिए दोनों में से किस दोनों चले तो यह हो ठीक है क्योंकि lastly हम start को changes कर रहे है अब आये इसको test करने के लिए traverse function को call कर लेता है ठीक traverse में head pointer का address pass कर दिये अब हम इस traverse function को करते है define traverse function का return type क्या है वाइड कुछ भी नहीं return करेगा ठीक यह pointer restore कर रहा है address restore कर रहा है address के इस टाइप का struct node asterick a ठीक अब हम एक condition लागाते है अगर अगर a null है मतलब एक भी node नहीं है node रहता तो तो वह pointer उसको point ही करता तो उस case में return हो जा या फिर आप एक message भी प्रिंट कर सकते है list is empty else else में कुछ नहीं आप लूप लागा पुरे लिस्ट को बारे बारे से traverse कर लो जब तक a not equal to null हो जाए जब तक इन null की equal नहीं है तब तक हमको हर एक data को print करना है तो उसके लिए print up function यूज कर ले रहे हैं percentage d a arrow data अब a में हमको update करना अब a जो pointer है वो दूसरे note को करे point कब तक हमको यह काम repeat करना है जब तक a में नल नहीं आजा है मतलब अगर valid address है तब तक यह काम हो हर node का data print हो और a में update होते जाए a में आ जाए a का right मतलब अगले node का address ठीक है यह लूप चलने के बाद हमारा काम हो गया अब हम अगर अभी run अभी करेंगे तो 19 as a starting node हमारा अच्छा एक का left कहां पर है इस ट्रिक के ओ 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 के बी के left में बी के left में एक left में नहीं अभी सब्सक्राइबल यूज के भी ना तो बी में चेंड़े जो अब बी के जगा कुछ और भी एक मेंन में फुल ना भी लिख सकते हैं human understand level के लिए तो 19 है ठीक है और नोरी function को call कर लेते हैं कम से कम तीन node create कर लेते हैं ठीक है 12 address of head then we have 100 इसमें हम पास कर दिया head pointer का address ठीक अब run करते हैं तो पहले गया 19 पहले यह call हुआ तो यह 19 insert हो गया फिर starting में हमको 12 को डालना है तो बिल्कुल सही है फिर उसके बाद 100 चला गया अब हम एक function लिखते हैं जो क्या करेगा make last node as first ठीक है यह naming convention आप कुछ भी यूज कर सकते हैं ठीक तो इसमें हमको अब address of head pass करना होगा क्यों क्योंकि हमको head pointer में changes करना है क्योंकि अभी इस function में क्या होगा जो हमारा पहले node को point कर रहा है ना अब वह हमारा पहला node नहीं रहाएगा तो लास्ट बना नोड है वह पहला node बनेगा तो उसके लिए हमको head pointer में changes करना होगा क्योंकि traverse करने हम पास करते हैं हमें सा head यहां पर ठीक तो इसलिए address of head pass के आई इस function को हम करते हैं define तो इस function का कि आई यह पहले पहले इसका iterative code लेख लेते हैं ठीक है make last node as first इसमें pointer address पास कर रहे हैं तो struct node asterisk a में store हो गया अब condition लगाते हैं अगर अच्छा अच्छा डवल पॉइंट रहे हैं वोगी address पास कर रहे हैं ठीक यहां पर वो condition लगाते हैं अगर इस अस्ट्रिक ए नल है ठीक और लॉजिकल और अगर अस्ट्रिक ए का जो राइट है न अगर वो नल है अगर यहां यहां जाए parenthesis में ठीक लॉजिकल लेंड और अगर अस्ट्रिक ए का लेफ्ट नल है ठीक है विच मेंज एक और यहां पर पर अगर ऐसा है तो उस case में return हो जागा ठीक कुछ मत करो ठीक क्योंकि को एसा भी हमारा इस यह condition का क्या मतलब एस्ट्रिक एजिक उस्ट्रिक मतलब list empty है और यह अगर condition true हो रहा है हमारा तो उस case में एक ही node है तब ही यह true होगा क्योंकि बीच में logical end लेगा अगर यह false हो गया तो 0 हो गया फिर यह evaluate होगा ही नहीं ठीक है तो उस case में return हो जाग क्योंकि उस case में को कुछ operation perform ही नहीं करना एक से ज्यादा है तब हमको टास्क परफॉर्म करना तो इसके लिए अब हम एक pointer variable बनाते है इस ट्रक नोड एस्ट्रिक भी में क्या साइन हो जाए एस्ट्रिक ओफ ए अब मेरा क्या यहां पी इंट्यूशन है हम हम लिस्ट को तब तक traverse करेंगे हमको एक चीज़ पता है लास्ट नोड के next में क्या होता है चाहे हम सिंगली लिंक लिस्ट का बात करें या फिर डबली लिंक लिस्ट का बात करें ठीक तो अब हमें एक लूप लगाते है वाइल जब तक बी के राइट पॉइंटर मतलब राइट एडरेश एडरेश फिल्ड में अगर नहीं हो जाता है अगर बी का राइट not equal to null है न उसके इसमें क्या करना है इंको बी में update करके last तक पहुँचना है last note तक का access लेना है मतलब address यह लूप चलने अगर यह लूप complete हो गया और हमारा control यह आ गया जब यह program execute होगा उस case में हमको क्या करना है उस case में हमको हमको उसके बी के left में changes करना होगा तो हम लिखें बी एरो left मतलब second node का हम बात करें second last node का बात करें last से second last node मतलब इसके just बगए उसके right pointer में हमको changes करना होगा क्यों क्योंकि अब कोईसा भी node उसके आगे नहीं रहा वही last node है ठेक है और बी के left part में क्या आजाए बी के left part में assign हो जाए बी का जो right है बी के left में assign हो जाए बी का जो right है means बी का left last node का left में आ जाए जो बी का right है तो बी का right में अभी null है न हाँ ठीक है में जाए जो बी का right है इसके बाद एक और condition लिखते है B arrow right अब B के right में क्या जाए पहले node का address पहले node का address कहां से मिलेगा asterisk of a operator मतलब अब वो पहला node के रूप में add हो गया ठीक है और अब हमको changes किसमें करना होगा जो अभी पहले node के तरह हम जिसको समझ रहे थे उसके left में हमको modification करना है तो उसको हम कैसे access करेंगे उसको access करेंगे asterisk of a k left part में क्या आ जाया हमारा asterisk a के left में आ जाया nothing but b okey b हाँ वो node हमारा मतलब a क्या है यह पहले node को point कर रहा तो a के left में changes करना होगा क्योंकि अब वो second node हो गया उसके बाद last में हमको start नाम का जो head नाम का जो pointer है उसमें करना होगा changes तो यह function complete हो जाने के बाद हम क्या करते हैं इस लिस्ट को traverse कर ले रहे हैं ठीक है list को traverse कर लेते हैं head pass करते हैं ठीक यह function चल जाने के बाद हम प्रिंटा function के लिप से line में change कर लेंगे अब हमारा 19 I think starting में होगा चलने के बाद कुछ changes नहीं हुआ क्यों कुछ error है क्या कुछ error है क्या वेट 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 इंसर्टर इस्टाट 19 ठीक है अच्छा सॉरी सॉरी इस function को यहां से remove करना होगा ठीक है उसके बाद traverse चले फिर सही है function call तब changes हो तब फिर जाके traverse हो ठीक अब हमको देखना है क्या changes हुआ है तो पहले list हमारा अब लास्ट नोट चला गया स्टार्टिंग में तो 12 आ गया लास्ट में और 100 चला गया second last फिर अगर इस function को हम इस function को दो बार call कर ले रहे ठीक तो आ विजुलाइज किजिएगा समझ में आएगा उसके बाद traverse किये तो क्या होगा यही पर हम find out कर लेते है 19 अब हमारा क्या हो जागा second node तो 19 हमारा क्या हो गया second node तो basically क्या हो रहा है rotate हो रहा है अगर आप इसको terms में समझे तो इसमें rotation हो रहा है node का rotation अब थोड़ा सा बराल इस create कर लेते हैं जिससे कि हमारे concept की clarity और अच्छे से हो रहे है तो 3 node था न अब हम 10 node पर यह काम करेंगे चिक 3 3 6 3 6 3 6 3 9 इसके बाद एक और node create कर लेते हैं यहां पर 9 ही रहने देते हैं यहां पर 1 ही रहने देते हैं यहां पर 152 यहां पर nothing but 10 ही यहां पर 190 यहां पर 123 यहां पर 1060 ठीक तो अगर इस function को अभी हम call करते हैं तो क्या output आता है वह देख लिए starting में यह था 19 स्टार्ट में गया और यह सा था वैसा हो जाए फिर से function को अगर call करते हैं comment को अटाके तो 12 चला जागा 12 19 उसके बाद इस हिसाब से प्रिंट होगा 12 19 1060 तो हमको क्या दिख रहा है कि हमारा output बिल्कुल सही ठीक है और कुछ टेस्ट केस मान लेते हैं एक ही नोड है उसकेस में भी चेक कर लेते हैं क्या output आ रहा है हर केस में 19 ही प्रिंट हो रहा है अगर एक भी नोड नहीं है उसकेस का output क्या आगा कोई error नहीं हो ठीक है तो हमारा code बिल्कुल सही इसकेस भी क्या कॉर्णर केस हर चीज को कभर कर ले रहा है ठीक आई अब इसको पहला जैसा था वैसे बना ले रहा है ठीक है ना आओ हो गया हमारा जो लास्ट नोड को फर्स्ट नोड बनाना था हमारा वह operation complete हो चुका है लेट स्टिंक अफ टैट तो बेश केस और रिकर्शिप केस हम आई यह एक बार इसको कोशिज करके ठीक है इस फंक्शन को यहां से रिमूब कर ले रहे है मेक लास्ट पैज फर्स्ट नाम से किस फंक्शन को हम Adresse of head पास करते रहे है ठीक है क्रेड्रेंस of head ही पास कर दे रहे है ठीक है घुट घ्लाय करता है इस फंक्शन करेजने टैब ए ऑपक्षै कहीं क्या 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 मत्रहाँ नोड्य नोड बारिश लत्यॉफ डहमें पॉइंटर भ्री की अब हम बेस के सोचते हैं ठेक अगर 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 इसे अगर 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 इस्ट्रिक एका राइट क्या हो जाए नल ठेक है अगर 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 एस्ट्रिक एका राइट थिक तो एक वम इंक्रिमेंट वाड़ाई से ट्रैट पे से रखेंगे इसका तो उसके लिए वेट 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 तो पुरस काम हमें काम करते हैं ठीक मैंडेस आफ हेट तो पास किया ही न है हम एक और पुएंटर भायेबल यहां पे रियेट कर ले रहे हैं ठीक है एस्ट्रिक भी और इसका है निसल वैल्यू है नल ठीक हम उसका पास कर रहे हैं भी के टंसमेड ठीक यहां पे आएगा स्ट्रक्ट नोड ऐसिक के अब तो अगर वाइट पॉइंटर में अगर नल है ठीक तो उसकेस में को क्या करना होगा एस्ट्रिक एका राइट पार्ट अगर नल है ठीक तो उसकेस में जो करना का उत्वरी दर बाद सोचते हैं और एल्स में आते हैं ठीक बी में आ जाए नथिंग बट एस्ट्रिक आफ ओके अच्छा एर राइगा ठीक है क्यों आर राइगा बताते हैं हम यह पर सिंप्ली हेडी पास करें ठीक अब हमारा करें अगर ए एर और राइट नल है तो उसकेस में क्या करना होगा और बी में आजाए ए ठीक है बी में आजाए ए बी में आजाए ए और इस फंक्शन को हम फिर से करते हैं कॉल एक का नेक्स एका राइट लेस्ट चेक और यह भी पास कर देरें ठीक और यह का हमको और एक राइट में जब नल आ जाए तो एक राइट में जब नल आ जाए तो अब क्या हमको एक राइट नल है मतलब लास्ट नोट पर हम खर रहे हैं तो ऌक वेट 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 वेटे वेट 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 हम एक रेरे साथ यूंट कर रहे हैं इसको डबल परइंटर में इस्टोर मनें जब red doc अगर एका राइट नल है विच मिन्स हम लास्ट नोट पर खरे हैं तो हम क्या करना होगा तो इस केस में हम एका राइट अजर नल है नथिंग बाट बेस्केस यही तो है इसके सोच में थोड़ा सा टीपिकल है इन टम्स आफ इट्रेटिव कोड़ बस्ट भी हब तो थिंक एका राइट अगर नल है तो एके एके लेफ्ट के राइट एड्रेस राइट पॉंटर में क्या आजाए नल ठीक है उसके बाद एके अहां एके एके लेफ्ट में आजाए नल ठीक एके राइट में क्या आजाए जो है एड्र एस्ट्रिक ओफ सी में ठीक अब एस्ट वेट एस्ट्रिक ओफ सी के लेफ्ट में भी चैनलिज करना होगा तो उसके लफ्ट में क्या आजाए एक तो एस्ट्रिक सी के लफ्ट में यह आगया और लास्ट्ली एस्ट्रिक ओफ सी में क्या इसाइन हो जाए हमारा पॉइंटर वारियेबल ए ठीक है रन करके देखें क्या चैन्जिस तो मेरे ख्याल से हो गया लेट्स रन इट कि एरर यह पर हम एड्रेस ओफ सी पास कर गया चैन्जिस नहीं सिंप्ली सी पास होगा ठीक उके तो अम इसको इसको मैनुली ट्रेस कर लेाए ठीक है में फंक्चन से हमारा कर्द्रोल ड्रेल हूआ हुआ में कुछ पास राति क्छल था तूपर को श्चाहे इस को लिखे जैनिक वार्प अधित तो पहला हमारा लिस्ट क्या था ऐसा ठीक है 1060 ठीक ठीक उसके बाद जब लास्ट नोड स्टार्टिंग में चला गया तो हां 1060 लास्ट सकेंड नोड में बन गया तो आउटपुट हमारा सही है अगर इसी इसको एक बार फिर से अगर रन करते हैं तब क्या आउटपुट आएगा साड़ी तो 19 गया स्टार्टिंग में ठेक यहां पर यह कब होगा यह तब होगा जब हम इस पहला कॉल को जब हमरा कंट्रोल इस पहला कॉल को इसी क्यूट किया तो 19 स्टार्ट में चला गया फिर से फंक्शन कॉल वा तब इस लास्ट में था 12 जो की स्टार्टिंग में आ गया मतलब ऐसे समझिए ना लास्ट का दो जो नोड होगा अगर द तो उमीद है कि आपको यह रिकर्सिव कोड समझ में आए ठीक है आप जब आपको रिकर्सिव कोड लिखना होता है तो आप उसको यह समझे कि हमारा फंक्षन एग्जिक्यूट हो चुका है उसके बाद उसमें क्या-क्या चेंज करना है तब और आपको रिकर्सिव कोड डिराइब करना है तो आप स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं अगर आपको ब्रॉब्लम हो रहा है तो आप पहले इट्रेटिव कोड को दिमाग में सोच ल तो आपको इस वीडियो को समझने में दिक्कत गई तो आप कमेंट कीजिए इसको अच्छे से कैसे कैसे रिकर्सिव स्टैक बन रहा है कब कैसे पॉइंटर में चैंज जोरा है हर एक स्टेप हम आपको मैनुवाली करके बता हूंगा तो अपको वीडियो समझने में कोई दिक्कत नहीं गया हो तो आज के सब्सक्राइब बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तब के लिए थेंक्यू गुडबाए